Hey guys, welcome back to my new vlog. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। Washing machine का एक और वीडियो मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। एक वीडियो मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ अपने इस चैनल पे Dipti vlogs पर, जिस पर मैंने washing machine में कपड़े कैसे धोएँ वीडियो को प्रॉपर बनाया है और आप सभी के साथ शेयर किया है। इतने सारे नेगेटिव कमेंट आए हैं, इतने सारे नेगेटिव कमेंट आए हैं कि आप क्या सिखा रहे हो, ये सभी को आता है, ये सभी को आता है, कुछ नया नहीं है, कुछ नया नहीं है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि क्या कुछ नया है हमारे इस वीडियो में, washing machine को किस तरीके से हम यूज़ करें ताकि हमारा समय, पानी और डिटर्जेंट सब कुछ बचत में आ जाए, है ना। इस तरीके का वीडियो मैंने पहले आपके साथ शेयर किया था। भाई दोबारा से शेयर इसलिए कर रही हूँ ताकि मैं आप सभी के डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों से मतलब वो मिलियन ऑफ व्यूज़ आए हैं मेरे उस वीडियो में और सभी लोगों ने मोस्टली यही बोला है कि इसमें क्या नया है, क्या नया है। तो चलिए आज मैं आपका डाउट क्लियर कर देती हूँ। यहाँ पर मैंने सेमी ऑटोमेटिक washing machine लिया है, जो कि मेरा washing machine काफ़ी पुराना, ये washing machine मेरा काफ़ी पुराना है और इसे मैं बहुत अच्छे से यूज़ करती हूँ और ये एक भी बार मेरा washing machine ख़राब नहीं हुआ है। पानी की क्वांटिटी आप देख सकते हैं, यहाँ पर इस लेवल तक मैंने पानी लिया है और इसमें डाला है डिटर्जेंट। बहुत सारे लोगों ने ये भी पूछा था कि आप कौन सा डिटर्जेंट यूज़ करते हैं, तो वो भी मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ कौन सा डिटर्जेंट यूज़ करते हैं। लोग बोल रहे थे पानी जो है ना वो आपका काला क्यों है, ऐसा क्यों है, वैसा क्यों है। तो भाई जो है ना आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने पानी अच्छे से फिल कर दिया है और उसके बाद जो है ना मैंने डिटर्जेंट वगैरह इसमें डाल दिया है और मशीन को ऑन कर दिया है। ऑन करने के बाद सबसे पहले मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ बच्चे के कपड़े। तो जो मेरे बेटे के कपड़े हैं उनको मैं सबसे पहले यूज़ करती हूँ, इस वजह से कि थोड़ा सा हाइजीन भी मेंटेन रहता है और बच्चे के कपड़े जो है ना सबसे पहले मैं डालती हूँ। तो बच्चे के कपड़े आप अच्छे खासे क्वांटिटी में डाल सकते हैं, मतलब अगर बच्चा छोटा है तो पंद्रह बीस कपड़े आसानी से उसमें पड़ जाएंगे। तो सबसे पहले जो कपड़े हमें धुलने होते हैं वो मोस्टली हम लाइट कलर के कपड़े धुलते हैं या फिर उन कपड़ों को भी डाल सकते हैं जिससे कलर वगैरह ना निकले। अगर कलर निकलेगा ना तो पानी भी गंदा हो जाएगा, कपड़े भी हमारे गंदे हो जाएंगे। तो इस तरीके से जो है ना हमें इन कुछ बातों का हमें ध्यान रखना है। और यहाँ पर मैंने पंद्रह मिनट का टाइमर सेट कर दिया है और पंद्रह मिनट के टाइमर को लगा के हमें छोड़ देना है। यहाँ पर जो ऑप्शंस वगैरह दिए हैं मैं नॉर्मल पे ही अपनी मशीन को चलाती हूँ, मतलब नॉर्मल पे चलाती हूँ, जेंटल पे भी नहीं चलाती हूँ। और उसके बाद जो है ना जैसे ही हमारा फिफ्टीन मिनट का टाइमर कंप्लीट होता है उसके बाद जो है ना हम यहाँ पर एक बीप सुनाई देगी और जिससे हमें पता चल जाएगा कि हमारे कपड़े जो है ना वो साफ़ हो चुके हैं। अगर कपड़े थोड़े ज़्यादा गंदे हैं तो आप फिफ्टीन मिनट का अगेन टाइमर सेट करके और फिर से उनको आप दोबारा से भी वॉश कर सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। दो बार तीन बार आप वॉश कर सकते हो। बट अगर नॉर्मल डेली बेसिस के कपड़े हैं, आपके कपड़े ज़्यादा गंदे नहीं हैं, तो फिफ्टीन मिनट जो है ना वो सफिशियंट होता है। और इस मशीन में कपड़े धुलने के बाद आपको ब्रश वगैरह चलाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है।
कि जो कपड़े हम ब्रश से साफ़ करते हैं वो भी हमें नहीं करना होता है। आराम से ईज़िली हमारे कपड़े जो है ना वो साफ़ हो जाते हैं। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर जो है ना कपड़ों को मैं इस तरीके से हाथ से हल्का सा निचोड़ने के बाद मैं निकाल ले रही हूँ। दूसरा डाउट मैं यहाँ पर आप लोगों का क्लियर करना चाहूँगी, जिन लोगों ने बोला था कि आप यहाँ से मतलब कपड़े वॉश करने के बाद जो है ना आप बिना पानी में कपड़े धुले आप डायरेक्ट जो है ना वो आप ड्रायर में डालते हो तो आपको ड्रायर में नहीं डालना चाहिए। मैं आपको बता दूं कि मैं रहती हूँ दिल्ली में और यहाँ पर जो है ना आता है भाई सप्लाई का पानी कभी साफ़ आता है कभी गंदा आता है। और सप्लाई के पानी को हम लोग मतलब इस तरीके से यूज़ करते हैं कि कभी सुबह आता है कभी शाम आता है, तो इस तरीके से हम यूज़ करते हैं कि पानी हमारा ट्वेंटी फोर आवर्स बना रहे। पानी के बचत के लिए अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपके लिए ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। इस तरीके से अगर आप कपड़े धुलेंगे तो आपको पानी ज़्यादा नहीं लगाना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पर मैं सारे कपड़े जो है ना इस तरीके से हाथ से निचोड़ने के बाद मैं इसमें ड्रायर में डाल दे रही हूँ। और ड्रायर में डालने के बाद हमें इसको सुखा लेना है, मतलब कि जितना भी जो डिटर्जेंट वगैरह है ना वो एक बार निकल जाएगा। उसके बाद क्या होगा कि जब डिटर्जेंट हमारा निकल जाएगा तो उन कपड़ों को हम दो बाल्टी में भी अच्छे से साफ़ कर सकते हैं, मतलब हमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, है ना। ये सेकंड डाउट मैंने आपका यहाँ पे क्लियर किया। फिर भी अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके बताइएगा ज़रूर, अगेन मैं आपके डाउट्स क्लियर कर दूंगी, है ना। क्योंकि इतने सारे निगेटिव कमेंट थे कि मैं पढ़ पढ़ के मतलब परेशान हो जा रही थी और सभी का रिप्लाई कर पाना और सभी को बता पाना काफ़ी ज़्यादा टफ होता है। इस वजह से मैंने इस वीडियो को अगेन आप लोगों के साथ शेयर करने का सोचा कि फिर से मैं आपको बताती हूँ कि कहाँ कहाँ आपके डाउट्स जो है ना वो आपको लग रहा है कि ये ऐसे क्यों कर रहे हैं, आप वैसे क्यों कर रहे हैं। ये जो पानी बचा हुआ है इस पानी में अब हम डालेंगे हमारे डेली बेसिस के कपड़े, जो कि हमारे डार्क कलर के कपड़े हैं, उन कपड़ों को हम डालेंगे। अभी इसमें सफिशेंट जो है ना वो डिटर्जेंट है और इससे हमारे कपड़े ईज़िली साफ़ हो जाएंगे, है ना। तो सेकंड टाइम हम इसमें हमने 15 मिनट का टाइमर लगाने के बाद हमारे जो डेली बेसिस के थोड़े गंदे कपड़े हैं वो हमने डाल दिया है। और डालने के बाद 15 मिनट के टाइमर के साथ हम इसे सेट कर देंगे। साइड से जो है ना वो हमारे कपड़े भी ड्रेन हो जा रहे हैं, जिनका डिटर्जेंट ड्रेन हो जाएगा। अच्छा, आप चाहें तो एक बार में ही कपड़े वॉश कर देते हैं। सबके वॉशिंग का जो तरीका होता है वो अलग-अलग होता है। कुछ लोग proper semi automatic washing machine में भी प्रॉपर कपड़े धुलते हैं, वो हाथ वगैरह नहीं लगाते हैं, उसी में ही पानी डालते रहते हैं, निकालते रहते हैं, डालते रहते हैं, निकालते रहते हैं। बट मुझे नहीं लगता कि उसमें अच्छे से जो है ना वो हमारे कपड़ों का डिटर्जेंट निकलता है कि नहीं निकलता है। अब ये जो कपड़े हैं इनको भाई मैं अब अच्छे से हाथ से पानी से धुलने वाली हूँ, क्योंकि मैं इस तरीके के कपड़े कभी भी यूज़ नहीं करती हूँ, क्योंकि जो है ना इससे रैशेज़ वगैरह भी हो जाएंगे और आप भी कभी भी इस तरीके से कपड़े यूज़ ना करें। ये जो कपड़े हैं अब वो मैं प्रॉपर तरीके से हाथ से मसल के पानी में अच्छे से साफ़ करूँगी।
बचत ये हो जाता है कि हमें पानी ज़्यादा यूज़ नहीं करना पड़ता है और कम पानी में ही हम अच्छे से मसल मसल के जो है ना अपने कपड़े साफ़ कर लेते हैं। देखिए पानी जो है ना प्रॉपर तरीके से साफ़ है, ज़्यादा गंदा नहीं है और हम ईज़िली अपने कपड़ों को अच्छे से साफ़ कर पा रहे हैं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और हाँ, चाहें तो आप अगेन उन कपड़ों को ड्रायर में डाल सकते हैं या फिर अगर आपके घर में डायरेक्ट धूप आती है तो इस तरीके से आप डायरेक्ट धूप में अपने कपड़े सुखा सकते हैं। सर्दियों के मौसम में हमें डबल ड्रायर यूज़ करना पड़ता है, मतलब एक बार हमें डिटर्जेंट निकालने के लिए और एक बार पानी निकालने के लिए यूज़ करना होता है। बट जब भी धूप प्रॉपर होती है तो इस तरीके से मैं डायरेक्ट बाल्टी में धुलने के बाद फिर मैं इस तरीके से धूप में फैला देती हूँ। और कपड़ों को धूप दिखाना जो है ना वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कुछ लोग सिर्फ मशीन में करने के बाद और पंखे में डालने के बाद वो उन कपड़ों को यूज़ कर लेते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना।